मात्मा नारद्धी बोल गए थे एक काम करो वेटा जा करके गोविंद का टीका कर दो और वो समय पर आ करके रुकपडी का अभिवाह करें रुकमी ने कहा पितादी तुम्हारी बोद्धी परस्ट हो गई है कहा इतनी साफ सुतरी मेरी बहन और इसका विवाह उस कालिया कर्ष्ण से जिसके न जाति का पता न कुल का पता मैं ये विवाह करने वाला नहीं हूँ उसने मना कर दिया और सिस्पाल के साथ रुकमडी का अभिवाह करने के लिए सिस्पाल का टीका कर दिया ये माराज परिक्षित जी पात साल से साथरा करते करते रुकमडी जी भगवान को अपना पती मान नहीं रुकमडी जी ने अपने मन में कहा चाहे सव बार पैदा होना पड़े मर जाना पड़े लेकिन हे गोविंद मैं आपको छोड़कर दूसरे के साथ दूसरे का बर्ण नहीं कर सकती और इस संसार में संकल्प उनहीं लोगों का पूरा होता है जिनके संकल्प में बिकल्प नहीं होता है और जब संकल्प में बिकल्प होगा तो संकल्प को पूर्ण करने की अवस्ता फिर नहीं होता है एक बात मालो अंग्रेजी में कहावत है वर्किज वर्षिप इसका मतलब है कर्म ही पूजा है जिसने कर्म को पूजा माना मैं धन्यवाद देता हूँ उनको और संसार में कर्म दो प्रकार के एक सत कर्म और एक दुस कर्म जिनोंने कर्म को पूजा माना है उन्होंने वास्तों में सट कर्म को ही पूजा माना होगा वर्क इज वर्षिप से कल्यार आपका होगा लेकिन टाइम लगेगा अगर जल्दी कल्यार चाहते हो तो वर्षिप इज वर्क कर डालो और जल्दी भगोत प्राप्ती हो जाएगी worship is work पूजा को ही अपना कर्म बना लो कर्म को पूजा बकर भगवान जल्दी करपा करें रुक्मणी जी ने देखा कि स्युस्पाल बरात लेकर किया गया है रुक्मी रुक्मणी जी ने एक साथ लाइन के चिट्थी लिखी है और एक चिट्थी लिख करके शाथ लाइन की सुदेव नाम के पन्डिक जी को दे दिया कहां ये चिट्थी ले जा करके द्वारिका में गोविंद को पकड़ादो बस इतना काम करना वो ब्राम्मण पत्र ले करके स्रिरुक्मणी जी का पत्र ले करके वो विदर्व से चल करके द्वारी का है और जब गोबिंद के हाथ में पत्र दिया स्वाम को और भगवान ने पत्र खोला तो उसकी पहली लाइन जानते हूं क्या लिखी है केवल साथ लाइन की चिठ्थी है भाईया चिठ्थी लिखने का जिसको तरीका न पता हो वो रुकमणी जी का पत्र पढ़ भी ले और सुन भी ले कि साथ लाइन लिखा है लेकिर गागर में सागर भर दिया है रुकमणी जीनी कुछ छोड़ा भी नहीं उसमें सबसे पहली लाइन लिखा उनोंने गोविंद्रे चित्री खुला तो उसमें लिखा है कि स्रुत्वा गुलान भुवन सुन्दर स्रुणवताम ते निरिविश्यकर्ण विवरैर हरतोंगतापं रूपम द्रिस्ताम द्रिसिमताम अखिलार्थलावं त्वयत्युता विशत्यचित्म त्वयत्युता विशत्यचित्म अत्रपमी इधाकृत एच्युत त्वयत्युता विशत्यचित्म अत्रपमी मैंने आपको अभी तक देखा नहीं है अभी तक हमारा आपका दर्शन नहीं हुआ है मैंने केवल सुना है कि भगवान नाम की भी कोई चीज है मैंने आपके बारे में संत भात्माओं से सुना है क्या सुना है माराज जी इस संसार में आप बहुत सुन्दर हो ठाकुर जी ऐसा मैंने सुना है और जैसे बाकी जाकी के रूप का आपके रूप का बर्णन संत विद्वान करते है वो ऐसी बाकी जाकी का चित्र बना करके मैंने इपने हिर्दमी बैठा लिया है आपका वैसा चित्र मैंने हिर्दमी बना कर मैठा लिया है प्रभू आप सोचते होंगे ये कैसी लड़की है ये चित्थी लिख रही है साधी करने के लिए जो साधी करने के लिए चित्थी लिख है वो कौन कुलीन हो सकता है भला ये बात मत सोचना गोविंद, मैं कुलीन हूँ दूसरा अश्टों देखना कात्वाम कुन्न महती कुलसील रूप विद्याबयोद्र विणधाम विरात्म तुल्याँ धीरापतिम कुलवतिम ब्रडीत कन्या तालें रसिंग नरलूप मनो भिराम भगवान ने कहा, रुकमणी जी ने कहा माराज जी मेरा कुल ठीक है मैं सीलवान हूँ मैं रूपवान भी हूँ मैंने पढ़ा लिखा है मैं जवान भी हूँ हाँ, मुझसे विवा करने पर सब चीज़ आपको मिल जाएगा सिर्फ एक चीज़ नहीं मिलेगा केवल धन क्योंकि भाई पच्च में नहीं है भाई भी रोद कर रहा है विवा का मेरी अईसे अईसे लिखा रुक्मण जीरी अंत में लिखा कि चाहे मैं सव बार पाइदा हूँ धर्ति पर और मर जाओ ये चलेगा ठाकुर लेकिन आपके सिवा मैं किसी को अपना पती नहीं बना सकते रुक्मणी जी के इस पत्र को पढ़ते पढ़ते भागवान के आखों में पानी आ गए उन्होंने दारुक्षे का रत जोतो और शुदेव ब्रामण चे को पहले बैठाया रत पर और भगवान स्रिक्रिष्ट चले द्वारिका से विजर्व की तरव ब्रामण को बैठाया और एक बात ध्यान रखना भगतो आज ये गड़ेश जी का बारा नाम बोल दे रहा हूँ गड़ेश जी के बारा नाम इसको पढ़ करके आप लोग घर से जब निकला करें तो ये गड़ेश जी का बारा नाम जरूर पढ़ लिना माल लिना ये बात जिंदगी में न तो आपका कभी एक्षिडेंट हो सकता है न रास्ते में आपको चोट लग सकती है चाहे भद्रा हो, चाहे ब्यदिपात हो, चाहे दिशासूल हो ये गड़ेश जी का बारा नाम पढ़ करके ही घर से निकला करें ये बारा नाम है बगवान की गड़ेश जी के कौन-कौन सुमुखस्चे कदंतस्च कपिलो गजकर्णका लंबो दरस्च बिगटो बिग्न नासो बिनायका धूम्र केतुर गळा ध्यक्छो भाल चंद्रो गजानना त्वादस एता निनामानी या पठे स्रुन यादपी बिध्यारंबे बिवाहे चा प्रवेशी निर्गमे तथा संग्रा में संकटे चैवो बिग्नस्तस नजायते ये जिन्दगी में प्रियोग किया हुआ भी चीज है और सास्त्रिय तो है गलेजी के बारा नामों का जब करके भगवान निकले और सीधे वो द्वारिका से चल करके बिधर्म में पहुँच गए और सुदेव ने जा करके रुकमणी को बताया कहा भगवान आ गए है रुकमणी जी मारे चिंता के परिशान थी आज रुकमणी का मंगल में सिंग्डार हो रहा है ध्यान देना सब्दों पर रुकमणी का सिंग्डार हो रहा है आज रुकमणी का विवा होगा सिस्पाल के साथ भवजाईयां सजा रही है तो रुकमणी जी कहते है कि मुझे ठीक से सजाना आईसा सजाओ कि देखने में लगे कभियों ने बड़ी शुन्दर लाइने दी है थोड़ा अनंद्री जी आओ मेरी सक्षियों मुझे ऐसा सजाओ ऐसा सजाओ मुझे में दी लगादो और मुझे स्याम सुन्दर की दुलहन बड़ा दो आओ मेरी सक्षियों मुझे में दी लगादो में दी लगादो मुझे सुन्दर सजाओ मुझे स्याम सुन्दर की दुलहन बड़ा दो मुझे स्याम सुन्दर की दुलहन बड़ा दो जै हो की दुलहन बड़ा दो संपे संग में मेरी बात चलाए संपे संग मेरी बात चलाए संपे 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 बात चलाए आओ मेरी सक्यों मुझे महधी लगा दो मुझे संदर सचा दो मुझे संपे लगा दो मुझे संपे संपे तुलिह ने मर्था बोले मुपडी मैया की बहाव से भीया नाजियों किसे लाए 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 मुझे ज्याम सुन्दर की दुलहन बना दो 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 कुद्सों है भगवती रुक्मणी का स्रिंगार करके रुक्मणी जी अपने भावजाईयों के शाथ आती है मातारानी की पूजा करने के लिए मंद्र वे देवी की कुल देवी की विधिवत पूजा की आहे रुक्मणी जी ने भागोत पेशा लिखे मधुपर कमुपानिय मधुपर कमुपानिय वासांसे विरजांसे हा उपायन्यान वेष्टानी विधिवत संपूजयत विधिवत पूजा किया रुक्मणी जी ने भगवती महासुति मा पार्वती जी की रुक्मणी की भावजाईयों ने कहा अरे रुक्मणी मा से कह दे कि अगर तेरे उपर प्रसन हो तो तेरा विवास उसपाल के साथ हो जाए तो रुक्मणी जी बरदान क्या मागती है नमसे त्वाबाम इके विक्चनम स्वसंतान युताम सिवाम भूयात्पतिरमे भगवान क्रिष्ण भूयात्पतिरमे भगवान क्रिष्ण स्तदनु मोधता रुक्मणी ने कहा मा अगर मैंने धंग से पूजा की हो तो मेरा भिवा भगवान क्रिष्ण के साथ हो जाए भूयात्पतिरमे भगवान क्रिष्ण भूजाया हस्पडी कहा ये बताओ बरात ले करके सिस्पाल आया है और पती क्रिष्ण जब मंदिर से बाहर निकली महाराणी रुक्पडी जी पूजा करके तो भागवत में लिखाये कि पदाचलन तीम कलहन सगामिनी सिंजतकलानू पूरदाम सोभीना जैसे रुक्पडी जी बाहर निकली अचानक जितनी टाइट सिकोर्टी रखी ती रुक्पी ने वे सब रुक्पडी जी की साउंदरिता को देख करके मुर्चितो गई महाराणी और भगवान रुक्पडी को उठा करके रत में बैठाए और चल दिये विदर्म से वारिका के कुंडिनपुर के तरफ जब भगवान रत ले करके चले तो रुक्पडी का भाई चिलाया अरे कढईया अगर तुझमें दम है तो संग्राम करके जीत करके ले जाओ भगवान खड़े हो गए छण मात्र में इतने बान चलाए महराण कि सारी सेनाओं को काट करके फेक दिया और रुक्पमी को बांध करके भगवान रत में घसीट करके ले करके चले तब तक इधर से बलराम जी आ गए उन्होंने पता चला उनको कि स्वेंबर में गए है तो कहा मार पिठ हो सकती है सेना ले करके जा रहे थे राश्ते में जब बलराम जी मिले न बलराम ने कढईया से हाल चाल पूछा और उसके बाद क्या कहा रुक्वी ने बलराम जी से कहा कि भाया यह मेरा भाई है इसको छोड़वा दीजी आप बड़ी करपा हो बलराम जी ने बड़े प्यार से कहा कनया इसको छोड़ दो रुक्वी को क्यों कहां छोड़ दो हाई तो अपना रिष्तेधार साला ही है अब इसकी बहन भी ऽिए जा रहे हो इसकी भी इसको भी घसी रहे हो यह चर रिस्तेदार है जोड़ दो क्योंकि एक पुरुसकी जो ससुराल होती है сторон का संवन्द सखिरी निए 15 confidence लेकिन सईस्वाल के सब्साचर से हुगा निए और इसे कटाच को करते गोव स्वामी जी नहीं कहा था कि ससुरारी पियारी लगी जवते रिपुरूप कुटुंब भैतबते भागवार रुपणी को ले करके द्वारिता के कुंडिन पुर्भी आए ब्रामर लोग बैठे हैं यही पर स्वस्तिवाचन होता है प्रामर वो भगवार के बस्तक पर चंदर लगा करके कस्तूरी तिलिकम्ललाट पटले वक्षस्तले कौस्तुवावं नासाक्रे मरमोक्तिकम्तर्तले वेडुंकरे कंकडम सरवांगे हरिचंदरं सुनलितं कंडेच मुक्तावले गोपस्त्री परिवेष्टिकों विदयते गोपाल चूडाने है कि याज बडा मंगल बैंशनल रहे हैं वह बगवान का विवार उक्ष्पणी के साथ पहला पहला व्युवार उप्ष्पणी के साथ उन्राए और कभियों ने उत्तरिक्षाय दी हैं आईए सब लोग मस्ती से थोड़ा अनुद लेते हैं भगवान कैसी लग रहे हैं और स्री रुक्मणी जी कैसी हैं बोली भक्त वसल भगवान की है तेरा जीस ने किया सिंगार समरे हो तेरा किस ने किया ध्यान देना उत्तरिक्षा है उपमा है और अलंकार है भगवान की शौन्दरिता को ये प्रदर्शित करता है तेरा जीस ने किया सिंगार समरे तेरा जीस ने किया सिंगार समरे तेरा जीस ने किया सिंगार समरे तू तो दू ना लगे सिंगार समरे तेरा जीस ने किया सिंगार समरे फड़ाब दूए हूँ शॉआ हूँ बस्ती सबस्वाब बस्ते है शॉआ हूँ जुआ हूँ कि लगज दुआ हूँ मस्तक पर मल्यागिर जन्मन के सर पिलग लगाया रहे सलामत हाथ सदा वो खुझने तुझे सजाया वो सदाता रहे बारस चावड़े तुझे सदा वो सदाता रहे सदा रहे रहता रहे तुमना लगे तिल का लगे कुछ गोहा लगे तिल का लगे तेरह लेकिया इंदारकाव की तेरह न आउति थीओ इंदारकाव वालिया लगाते हुए पस्कु से, बोलो बाते हैं विहारी राने की हो बागों से खलिया जुन चुन कर सुन्दर हाल बनाया रहे खलामत हाथ सदा इतने मुझे सदाया रहे सलामत हाथ सदा इतने तुझे सदाया वहेगता रहे हर वारता रहे थेरा वस्कु देखिया शिकार रता रहे तेरा किसमें देखिया सिंकार सामरे तिल लगे दूला सा तू तेरा यार सामरे लगे दिला सा तू तिल लार सामरे तेरा किसमें देखिया सिंकार सामरे तेरा किसमें देखिया सिंकार सामरे यहाँहाँज। को नगाँएभी है दिता ही भोच्ट यहाँज। यहाँज। नग्वरोचर का प्याँज। को जोच्ट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किAf मुझा है आहां तो से ना कुछ जाओं पने रिखाओं तो ना चाता रहे हर बार रचाँ गरे इसे बिया कि तारका मुले, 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 इसे बिया कि तारक लेकी ना में कर्सके बुत अबुता नुखिए नजा नजा मुखे का नरी जा मतलों मुखुटि सिरी मौरी का तेरे तिति चोरी का सुनना सरकारिके गड़िने गठारिके कि दोने दा धरिकारी के, अचिने हैं नतारी के तो कुछी सिरी मुर का, मेरे जिक्तोर का मुपते जिन दोर का, मेरे जिक्तोर का अरे बहुते जिक्तोर के, अचिने हैं नतारी के अरे बहुते जिक्तोर के अरे बहुते जिक्तोर के कहें कमर ले लटाएंगी नेनों को देखिके कमर ले लटाएंगी नेनों को देखिके कमर ले लटाएंगी मेनों को देखिके कमर ले लटाएंगी नेनों को देखिके तुझे बिरी घरी गजरेंगी एक भे और ले लटाएंगी ậुझे बियके जमन को बिशार के, बहुं के बिशार के जमन को बिशार के, बहुं पिशार के एना सरीकार के, घच्चे नचार के ने ना साने कालिके शाचिले है कालिके इस प्रकार से भगवान का पहला भिवाहा रुक्मणी जी किशाच संपन्न हुआ शुगदेव स्वामी कहते हैं परिक्षिद्धी भगवान का दोस्रा भिवाहा जामवती किशाच द्वारिका में एक सत्रजित नाम का यादो था उसके पास एक मडी थी जिस मडी का नाम था स्मेंतक पड़ी एक बार भगवान ने मांगा वो मडी और कहा ये मडी अगर तुम दे दो ये मडी आठ भार सोना डेली देती थी एक भार में पचीस किलो कहा गया है और आठ भार का मतलब दो कुंतल दो कुंतल सोना वो मडी डेली देती थी भगवान ने कहा ये मडी तुम राजपोस में जमा कर दो सत्रजित में मना कर दिया एक दिन उस मडी को पहन कर सत्रजित का भाई चला गया प्रसेन दित उसको रास्ते में सिंग ने मार डाला और मडी चीन दित जब मडी चीन लिया सत्रजित प्रसेन मारा गया तो सत्रजित ने कहना शुरू कर दिया कि भगवान कृष्ट ने हमसे मांगा था उस मडी को मैंने उन्हें दिया नहीं इसलिए उन्होंने मडी को चिनवा लिया जब ये कलंक द्वारिका में ये बात पहल गई कलंक की तो भगवान द्वारिका के कुछ गणमान लोगों को लेकरके मडी को ढूड़ने गए गोडा मारा मिला प्रसेन पड़ा मिला और जामवान नाम के रिच्छ के पास भगवान गए जामवान की बेटी थी जामवती वो उस मडी को लेकर की खेल रही थी सुकदेव स्वामी कहते हैं आदरली आचार्य परिक्षित जी भगवान का संग्राव हुआ उस जामवान से जब वो परास्त हो गया भगवान से तो उसने कहा ठाकुर आज 27-28 दिन हो गए हैं अब मैं जान गया कि आप राम ही हैं कृष्ट के रूप में आये हैं मुझे मालूम है यह मड़ी आप ले जाओ महराच जिस मड़ी को आप ढूणने आये हैं और साथ में मेरी एक मड़ी है बेटी जामवती इसको भी ले जाओ भगवान ने उस मड़ी को जामवती के साथ करके जामवती को भेज़ दिया भगवान के साथ ध्यान देना सब्दों पर अब परिथि जित्च जो गए कहा भगवान ने भालू की बेटी के साथ विवाह कर लिया कहा हाँ कहा महराद भालू की बेटी के साथ धगवान का विवाह कैसे हूँ हाँ परिक्षित भगवान जब जामवती को ले करके आए तो साम के समय द्वारिका वे गए और जामवती को ले जाकर के कमरे में बंद कर दिया कमरे भी बंद कर दिया और जामबोती से कहा ये दरवाजा तुम्हें तब तक नहीं खोलना है जामबोती जब तक मैं नहीं कहूंगा जामबोती ने कहा महराजी ठीक है अब रात में भगवान जब रुक्मली के महल में गए तो प्रसंसा करने लेगे वो कहा कि मैं एक दूलहन लेकर आया हूँ वो आप से ज़्यादा कहीं ज़्यादा बहुत सुन्दर है रुक्मली तुमको अपने सुन्दरता पर बड़ा खमंड था जिनको मैं लाया हूँ वो इतनी सुन्दर है कि तुम देखोगी तो सर्म खा जाओ इतनी प्रसंसा किया कि रुक्मली जी सुबा हूठ करके चली गई देखने के लिए उसको और आवाज लगाई कहा बहन दरवाजा खोल दो दरवाजा खोलो बहन दरवाजा नहीं खुला सुबा से साम तक रुप्डी जी खळी नहीग जब साम को रुकपडिवी को क्रोध हाया तो उन्होंने कहा जामवती मैं अंतिम बार कह रही हूँ दर्वाजा खोल दू दर्वाजा नहीं खुला तो जामवती ने कहा कि मैं साफ देती हूँ महाराणी रुकपडिवी ने जामवती इसको कहा ए जाम्बती, मैं तुझे साफ़ देती हूँ, कि तुम मुझसे ज़्यादा सुन्दर नहीं हो सकती हो, जैसे मैं हूँ, वैसे तुम हो जाओ, जैसे इतना कहा, भगवान ने कहा, दरवाजा खोल दो, जाम्बती ने दरवाजा खोला, तो रुक्षणी की तरह जामवती जी बाहर निकली भगवान से रुक्षणी जी ने कहा ये मुझसे कहा जदा सुदर है भगवान ने कहा कि ये आप जैसी हो गई यही बहुत बड़ी वात है जदा सुदरता की जरुत नहीं था भगवान का दूसरा विवाह बालू की बेटी के साथ भगवान का तीसरा विवा सत्य भावा के साथ भगवान का अगला विवा जमुना जी के साथ पाचवा विवा मित्रविंदा जी के साथ और चट्वा विवा राजा दिदेवी की पुत्री भद्रा के साथ सत्वा विवा भद्रा के साथ और भगवान का आठवा विवा लक्षमणा से हुआ सोला हज्जार कन्याओं को भावमा सुर्णे बंदी बना लिया था उनको मुक्त कराया कुल मिला करके भगवान स्रीकृष्ट ने 16108 राणियों के शाथ पाड़ी गरेड़ संसकार किया अबिवाह कि ये महाराज परिख्य जी ये 16108 बेद में एक लाख मंत्र है असी हजार मंत्र कर्ब कांड के और सोला हजार मंत्र उपासना कांड के ये उपासना कांड के बेद की रिचाये है परिक्षित ये जब भगवान के ब्रह्म की शत्ता को पार नहीं पाई तो भगवान की पत्वी बंत्र के आए सव उपनिशत संगिता चार बेद चार उपवेद आठी ये सब भगवान के पत्नित्वेन भगवान का वरण करके पत्ती बनकर की भगवत सत्ता को समझने के लिए आई परिचित कुल मिला करके भगवान ने पड़ा 16,108 विवाह किया है और ये पवित्र विवाहोसो जो भगवान का सुनता है उसके घर में और उसका उसके जीवन का उसके जीवन में बड़ा मंगल होता है इसलिए ये मंगल चरित्र आप लोगों ने इस्रवण किया और आईए भगवान के मंगल में विवाह की शुब कामना देते हुए आप लोग भगवान के विबाहोसों में अपसामिल हो मंगल में विबाहोसों के गीतों इत्यादिका अनन्द ले और भगवान को बार-बार वदाई ठाकुर्दी को शुब कामना इस धर्ती के मनुश्यों के तरफ से कि संसार में जितने जीव हैं सब के वास्तुइक पती आप हैं आईए भगवान का वंगल में विबाह हुआ है सब लोग हाथ से तालिया लगा करके इपने खुशी से भगवान को शुब कामना दे मधाई प्रशित करें दुल्हा के रंग आसमानी लली के रंग बादामी बादामी सकी बादामी दुल्हा के रंग आसमानी लली के रंग बादामी काली काली जुल्पे अरके से घुगे राले काली काली जुल्पे और के से घुगे राले देखो सुमिकली मने माने लखा तरिया हुलजादी उजब खरे पशे आदे लखा तरिया हुलजादी दुलहा के रख आजवादी नली के रख बाता में दुलहा के रख आजवादी नली के रख बाता में दुलहा के रख आजवादी नली के रख बाता में दुलहा के रख यादी कजिरारे अधरे अरूनारे कजिरारे अधर अरूनारे भोके सरिया प्यारे आओनी कि पर्दारो वाने देगी जिवा आछी हो जक्णूद कजिरारे अधरे अरूनारे है बंज महीर से अधम हर नाते हैं लग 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 तोई तरने वी बाहिज स्ट्रव तर्म ए लग तवानो रहा क्राउisiert रोत्तर आतском राक बाहिज कर दो प्रीमे प्रमोले को बाधले बरे गते बाधले बरे गते बाधले बरे गते प्रमोले को बाधले बरे गते प्रमोले को बाधले बरे गते प्रमोले को बाधले बरे गते बाधले को बाधले बरे गते वाके रखे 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 दोले तु लहाँ है सरकार की गड़ हाँ बाग के बिहारी की देख छटा मेरो मन होई गयो लटा पटा बाग के बिहारी की देख छटा मेरो मन होई गयो लटा पटा लचा बचा जी लचा बचा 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 मैं लेता लें न मेरिज्या को और मैंदू और हम लेकर लेकरी को और मैंदू जो तुने मुझे भागज करगाना तुने मुझे भागज करगाना madam hang कई और हम उर जर हम आप दो कि अखर दों devastating कि अब आज नीचे से नहीं आ रही है बल ना लगे तो हनुमान जी का समनड कर लोकों की हनुमान जी बहुत अब भी आवाज नहीं आई आज खिजडी पर्भ है लगता है इसलिए डाउन है सब लोग प्रेम से बजरंग बली की जाए अयुत्या धाम की जाए ब्रिंदा बंधाव की मतुरा धाम की यह भगवान की मंगल मैं कथा जैपारश्टी वी चैनल के माध्वन से आप सब लोग स्त्रमण कर रहे हैं इस कथा का आयोजन कराने वाले मुकेश भाई अरबिंद पांडे जी नागेश तिवारी जी रमेश पाठक जी बजरंग राटोर जी साहब आप सब का बड़ा बड़ा आभार है जिन्होंने अपने अथक प्रियास के द्वारा ऐसे समक्ष प्रस्तुत के यह हम आपका बड़ा परम सोभा के हैं जो कि भगवान के मंगल में कथा अवद धाम से आए परम पूजनिये परमादनिये आचारी प्रवर डाक्टर स्री रगुपत्र पाथी जी महराज के मुकारबिंद से अमरित मही मधुर मही रश मही बाली के द्वारा भगवान की मंगल में कथा स्त्रवन कर रहे हैं जिस कथा का आच छठवा दिवस रहा कल कथा का अंतिम दिवस हैं कल आप सभी माताय बहने भाई वंधूग बूल भुजुर्ग समस्त स्त्रोता भक्त जुनों से निवेदन ह कि कथा समय बद्धता पूरवका करके ठीक बारा बजी पांडाल में आवें दोर दर्सन लखनाओ के कलाकारो द्वारा दिव्य हनुमान चालिसा भजन का आनंद लें हमारे मनुज पाठक जी के सानिद्ध में ये पूरी संगती पूरी आर्टिस्ट की व्योस्ता की गई है एक बार जोरदार ताली कराकार जनों के लिए लगाएंगे और ये रावल साउंड सर्विस वाले भाईया को भी बहुत भभूत धन्यवाद जुझोंने अपनी बड़ी सुंदर ब्योस्ता बड़ी समय बद्धता पूरवक देते हैं एक बार जोरदार ताली लगाएंगे तम इतना तेर ताली लगाओ कि अयोग्ध्याता का आवाद चली जाए और जोर से थोड़ा ताली लगाओ जायोग कर रहे हैं आप समस्त सहयोगी दान दाता हो का मैं बड़ा आभार बिक्त करता हूँ जिन्होंने तन मंधन से सहयोग दे करके कारिक्रम को सुसंपन करा रहे हैं जिन लोगों ने दान दिया है वो आभार के पात्र हैं जिन लोगों नहीं दिया है वो अपना दान सुरूप समस्त आयोजुकों के सन्निधी में सन्निहित कर दें और समय से आ करके कल ठीक 12 बजे समय बदता पूरबक आ करके कल आपको मानो जीवन में जीवनो उपयोगी चीज मिलेगी मानु जीवन कैसे जिया जाए पूरे भागवत का सारांस बताया जाएगा कल की कथा जो स्त्रमन करेंगे उन्हें सातों दिन कथा स्त्रमन करने का लाभ प्राप्त होगा इसलिए आप सभी लोग कल की कथा में जरूर आवें कल की कथा में आकरके भगवान की मंगल चर और नाये हैं हम लोगों के बेज में स्री धर्मेन सिंग बाभूजी सुल्तानपूर से आए हैं इनका बड़ा बड़ा आभार जो कथास्ट रमन करने के लिए आये हैं इतनी धूर से हमारे गोरी गन से भी कुछ भगत जगत आये हैं बढ़ोदा से लोग आये हैं इन समस्त्रो लगाते हैं आएस अभी लोग ताली लगाते हुए हरी नाम असमान करते हैं उसके बाद आर्थी प्रसाद यता स्थान प्रसाद पोलिभक्त वस्तल्भगवान कि विंद गाले, विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले ना पाप सभाले, ना भाई सभाले ना भाई सभाले, ना बेता सभाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले मरने के पहले, अपने को सभाले अपने को सभाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले विंद गाले, विंद गाले विंद गाले, विंद गाले आले रांवा, आले आलामा, आले रांवा, आले ठींजवा, हाले आले प्राजानानम्मे अस्तुदा सवेरगं सर्वगणगं सस्ताई आत्मसनी प्राजासनी पसुसन्य भयसनी आग्नें प्रजांब वुलाम्मे करो तंदंप पयोरेतो अस्मा सुधत्त स्रियाहकानताय देवाय कल्याराय निले अर्थिनाम् स्रीवेंकर निवासाय स्री निवासाय मंगल स्री भागवत भगवान की है आर्थि पापियों को पाप से है तार्थि ये अमर गर्ट ये मोसे पंत ये पंचम बेद निराला नव जोसी जगाने वाला ये अमर गर्ट ये मोसे पंत ये पंचम बेद निराला नव जोसी जगाने वाला हर राम नहीं हर ज्यान नहीं उसी जगमंगल की आर्थि पापियों को पाप उसे है तार्थि भागवत भगवान की है आर्थि पापियों को पाप उसे है तार्थि ये शांतिगीत पावन पुनीत पावों को मिटाने वाला हर दर्ष कराने वाला ये शुक करणी और दुख हर दिश्रीमन को दन की आरती पादियों को आते है तारती ये बागवन अगवान की है आरती आपियों को पाव से रैतारती ये मदुर बोल भवबंद खोल सनमार ये बटाने वाला विगडी को बनाने वाला दिर्वाजन को नभवबंद को दनमार ये बताते वाला विगडी को बनाने वाला पापियों को पाप से है तारते तरपूर्य गौरं रगुगा भतारं सता धतारं फुझ दिल आरं सता वसंतं इतलाः भतारं भमानि वैटम नमारं मनियां पोगता पोगता तिसाता वालों वित्वाम भारं आडव महाता हिक जालता तरपूर्य गवद्व नम्न सतार अडवादल फुझ दिल आर्वोगता कैना वित्वामन खुम गुझ दी वामनि वहाता हिक जालताक कैना तुल आर्व महाता हिक जालता हिक जालता कमेवन तर दिए आपने नवाट में अथिवाद बन्दन अधिवाद बंदनम हरियों जगनेन जग मैं जंत देवास्तानि धर्वाई प्रतमान्यासन टेह नाका महिमाना सचंत्र यत्र पूर्वे साध्यासंति देवा सेवन्तिकाप कुल चंपक पार्चलाप्जे पुन्नाग जान्द करविलर साल पूस्पै बेल्वा प्रवाल तुलसी दलमांजरेवे पांपो जायामि जगदी स्वर में प्रसीदा सुगंध वल्ली सत पत्र जाते सुवल्ड चंपाव कुलोद भावानी ग्रिहाल देवी समयार पितानी प्रभोहरेश्री पुषपांजलानी नाना सुगंध पुषपानी यथा कालोद भवानी जा पुषपांजलिर्मयादत्त क्रिहाल प्रमेश्रा स्रे पुराण पुर्शोत्त वायनवा मंत्र पुषपांजली समर पयामी नमस्करोमी प्रणमोमी बंदनोमी प्रेम से बुल्य राधा क्रिश्न भगवान की सामर्या सेठ की घंघा सरिव महरानी की करुदहनमान जी महराज की भर्म की भर्म का लाडियों में सदभाव do ऐसी विस्व नात थानी की जो हम भलतर हो द्रीपारन बते पते हाब हो काल हर कश्ट दुख्कार धारित्र हर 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 महादेव सर्वे भवंत सुखिना सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणी पश्चंतु माकशित दुख्वाक्वे हरी योग शांती शांती शुशांति रवावतु सभी भक्तिगड़ अपने अस्थान पर बैठ जाएं सांती का पर्चे बनाए रहें